हेलो एव्रिवान वेल्कम तो दा चैनल कैसे हैं आप सब लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छे से होंगे जहां पर भी होंगे सेफ होंगे तो आज मैं अपना जो व्लाग है वेज जंगल से स्टार्ट कर रही हूं तो हम लोग जा रहे हैं कहीं पर जंगल से हम लोग शॉट्कट से जा रहे हैं तो आज यहां पर वेदर से बहुत अच्छा है पंदरा डिगरी है धूप बहुत निकली हुई है शनी दे है पूरा तो हम लोग ने लंच किया और फिर हम लोग सुचे थोड़ा सा वॉक करके आते हैं तो हम लोग अपनी सोसाइटी के पास ही जा रहे हैं महाँ पे पॉंड है और बहुत सारी डक्स रहती है तो उनको कूट फिलाएंगे डक्स फूट खिलाएंगे और थोड़ा सा इशान प्ले करेंगा देन रहोग वापस आएंगे चलिए चलते हैं तो यह जंगल है पूरा तो यह शॉटकट रास्ते से हम लोग जा रहे हैं और मेन रोट से जाते तो थोड़ा लोग होता था तो हम लोग जो है बना हुआ है जंगल में भीलोग आते जाते हैं तो छीये चलते हैं आफ।स्मील में लिए ओन में स्थ network पेलिख रॉटल ने? वेल ने अे ये ये ने बिखना जया को प्रोटनी ये? यह जहां तर लिख विली द्रूम तर लिखा रहत प्रोग मैं सकते ही जाए किस रहत प्रोगा को बाबू यह अनो कि आख तर फंटने में जा तर फंटने में जाक एप्टने में जा रिए आख दूने करें जाए भाइट तो बहुत जादा सुनी है थंडा भी है बट शन फूल ओन है यहाज पूरा सुनी है क्लियर डे अट यह तो अंदर लग रहा है कट मर्ने पुकर नो क मॉत कशल्ड ही ने महींAm में हona को से मान सकत्त ही के दूणों आप टकwehr आप येजन आप टी कि अआप पर आप दूख सेस्था पर आप अंत रहता है कि डंडरा आप Qinie यह बहुत खुश हो जाता है यहाँ पर आता है तो इनको फीड कराने के लिए इसको बड़ा मज़ा आता है तो चलिए भी फीड कराते हैं डक्स को थोड़ा सा दाना डक्स फूड ले आए हैं हम लोग अभी हम फीड कराएंगे कोई आ गई है कोई आता है यहाँ पर उन्हें पता चल जाता है कि यह लोग दाना लेकर आए हैं खिलाने के लिए तो वह आ जाती है सारी बाहर निकल के बहुत बड़ी बड़ी हैं यह कि शान फीड करा रहा है डक्स को जगड़ा कर रही है यह यह खाने के लिए लड़ती हैं आपस में तो वहां पर आ रही हैं बहुत सारी डक्स कि आज़ो औज़ो अजाओ फटाफट आज़ो यह आज़ो पाई कैसे कर रही है लोग ठामा इस पत्रेत इशान को बहुत मज़ा आता है डक्स को फीड कर आने में देखिए कैसे उनको जो बेटा उनके आगे दो वह खारी है बड़े आराम से आज सोड़ी का में और भी रहती है यहां पर सब लाइंची खड़ी हैं बहुत तेज दूप है कुछ दीख नहीं रहा है पाइट कर रही है यह आपस में खाने के लिए तो मैं आपको आसका दिखाती हूँ यह जो है यहां पर बहुत सारे घर है यह दूसरी सोसाइटी है हम लोग के बगल में ही एक सोसाइटी है इसमें बहुत सारी चुटी चुटी फिच भी है और टर्टल्स भी बहुत सारे है अभी मत देखनी रहा है कैमरे में नहीं दिखेगा बट बहुत सारे टर्टल्स हैं फिशेज है क्षर किए दुटी चुटी बहुत सारे बहुत सारे बटल्स है अगा प्राध़ 12 कि अमया दो भालग लुझा है झालगों भुट्थम् जेएन के लेदाउन अगा है हुआ हुआ तो हम लोग अभी घर जा रहे हैं हम लोग गय से शॉटकट के रास्ते से चंगल से बटदी वापस घर जा रहे हैं लॉंकट से मिन्स में रोड से तो गुषिए अब एवनिंग का समय हैं मैं इशान के लिए खेया ही तो मैं इशान के लिए जूस बना दे रहे हूं क्योंकि वो ओवियसल्वी छाय तो नहीं पिए Liberal के विर के लिए जूस बना दे रहे हूं तो जूस पी लेगा वह हैं ऐ कि आम आसे निए यहां पे गुलाब झामना बनाई जा रहे हूं और हम लोग का बाट दिन से गुलाब जामना खाने का मन कर रहा था तू मेरे Πास यह मिक्स्त रUCK अधा तो यहां पे मैंने दो कप गुलाब जामुन मिक्स लिया है और उसको मैं दूद से हलके हलका दूद डालके अच्छी से सौफ्ट आटा जो है गुंद ले रही हूं तो यहां पे देखिये यहांपर चासनी बना रहे हूँ तो यहांपर बेशन के लिए जके जो की हाँ तो मी एक कप पानी डालुगी तो यही रहता है Two is Two One का तॉ चासनी को मैसे रख दिया है पक निके लिए तОb तक मैं ग President तो यह आटा जो है यहां पर देखिए मैंने रखा था टीशू पेपर वेट टीशू पेपर में तो इसको भी वापस से थोड़ा साम लोग अच्छे से मसल लेंगे सॉफ्ट तक होने तक फिर इसका हम लोग गुलाब जामन बनाएंगे गोले जो है तोड़ के रख ले रहे हूं जितने भी साइस का मुझे गुलाब जामन बनाना है उस इसाप से मैंने आप देखे गोला करकर के रख लिया है यहां पर मैं देखिए चाशनी में जो है थो इस द्युवर्ण की चाशनी नहीं बनानी जो सुगर सीरा पर जो है वह के ठीप चिपचीपा हो जाए तो बस रोटी हो जाता है जूब गुलाब जामन बनानाना है उतना हो पीस के बनानती पटभू से शेफ़ पर मज्यों क्योफट को लिख Online चाँ और इस रोख को अ स तो मसलेंगे तो उससे क्या होता है कि फिर आटा सॉफ्ट हो जाता और फिर जो क्रैक्स जो आते हैं वह नहीं आते तो आप ऐसे ट्राइ कर सकते हो ऐसे ही मैं सारे गुलाब जामुन जो अपने बना के रेडी कर लेती हूं है यहां पे मैंने ओइल रख़ दी आ है गुलाब जामँ को फ्राइ करने के लिए तो आईल गरम हो गया है तो हमेन बहुत जादा हॉट Cup नहीं कर आई गुलाब जामुन नहीं करना को बनाने के लिए मीडियम हॉट होना चाहिए जादा हॉट आइगा तो गुलाब जामुन वो डालते ही फट जाएंगे तो यहां पर मैं एक एक करके सारे गुलाब जामुन जो है वो डाल दे रहे हूं और आप देख सकते हैं कि गुलाब जामुन तेल में जाते ही उसका जो साइज है वो डबल हो गया औरेडी तो इनको अच्छे से हम लोग फ्राय कर लेंगे ब्राउन हो चुका है तो उसको मैं निकाल के आप अब सुगर शिरप में डाल दे रहे हूं तो गरम गरम गुलाब जामुन को हम लोग को चास्नी में डालना चाशनी जो है थंडी नी होनी चाहिए वो ज्यादा गरम भी नी होनी चाहिए चाशनी तो फिर गुलाब जामुन जो है वो अच्छे से पुरा चाशनी पी लेंगे और एकदम सौफ्ट गुलाब जामुन जो है वो बनेंगे और फिर ये दो घंटे के बाद देखिए मेरा आप पे बन के रेडी हो गया है, आप देख सकते हैं, इसका तो इस निकाल प्राता है निकालते हैं और तो कट कर के देखते हैं, कि ये कैसे है, soft है कि नहीं, तो कि आप देख सकते हैं, कितना soft है, पूरा रस जो है अंदर तक चले गया है एकदम सौफ्ट बनाए I hope कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसको एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए Bye and Take Care